गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सबको नमस्कार और रीट की एग्ज़ाम के लिए आप सबको मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएँ। दोस्तों, राजस्थान गवर्नमेंट ने 26 तारीख को, 26 सितंबर को रीट की एग्ज़ाम लेने का प्रण ले लिया है। आप लोगों की 26 सितंबर को एग्ज़ाम शुरू होगी और देरी से ही सही लेकिन दुरुस्त तरीके से मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ रीट का क्रैकर, जो इंग्लिश के लिए है, लैंग्वेज 2 के लिए। दोस्तों, इस क्रैकर में आपको हर टॉपिक, हर टॉपिक की एक्सरसाइज मिलेगी। सभी टॉपिक को तरीके से समझाया भी गया है, विशेष तौर से टीचिंग मेथड और फोनेटिक्स और लिटरेरी टर्म्स और लिटरेरी डिवाइसेस के आपको नोट्स भी दिए गए हैं, फ्रेजल वर्ब्स, ईडियम फ्रेजेस की नोट्स भी दिए गए हैं। इसके अलावा एक्सरसाइजेस सबकी हैं, हम इसको ऑनलाइन सॉल्व करेंगे और आपको ऑफलाइन भी ये कॉस्मॉस कंपटीशन क्लासेस के ऑफिस पर मिल सकते हैं, अवेलेबल हो सकते हैं। बाकी की अगर आप इनकी ऑनलाइन प्रिंट चाहते हैं तो ऑनलाइन प्रिंट भी आपको मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप अपना नाम लिख करके भेज दीजिए, आपको निःशुल्क ये ऑनलाइन प्रिंट मिल जाएगी। मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है nine four six one two seven eight five double two. दोस्तों, इस नंबर पर आप अपना नाम मुझे सेंड कर दीजिए, आपको लैंग्वेज 2 का क्रैकर निःशुल्क पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएगा। वैसे मैं लैंग्वेज 2 के इस क्रैकर की एक एक शीट, एक एक क्वेश्चनियर, एक एक टॉपिक को मैं आपको सॉल्व कराने वाला हूं। दरअसल ये जो क्रैकर है इसका वीडियो सोल्यूशन भी बनाया गया है और इसके वीडियो सोल्यूशन प्राप्त करने के लिए आप यूट्यूब पर भी जा सकते हैं और हमारे कोचिंग के ऐप कॉसकॉम को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। कॉसकॉम, C O S C O M, Coscom को भी इंस्टॉल कर सकते हैं और वहां जाकर के आप, अ, स्टोर में जाएंगे तो स्टोर में जाकर के आपको वहां पर हमारा ये कोर्स आपको बना हुआ मिलेगा, निःशुल्क कोर्स है। देखिए दोस्तों, जिन टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे इस क्रैकर के अंदर, हमारी यूनिट वाइज हमें सिलेबस दिया गया था, मैंने इसको यूनिट वाइज डिवाइड ना करके टॉपिक वाइज डिवाइड किया है। आपको एक एक टॉपिक तैयार कराया जाएगा। मैं आपको बता देता हूं कि किस टॉपिक से एग्जाम में कितने क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। तो देखिएगा, आपको पता है टोटल जो क्वेश्चंस होंगे, टोटल क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जाएंगे वो आपके पूछे जाएंगे 30। टोटल क्वेश्चंस कितने पूछे जाएंगे दोस्तों? 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, राइट। और 30 क्वेश्चंस जो होंगे आपके, वो आपकी पूरी 6 यूनिट से होंगे, पूरी 6 यूनिट से होंगे। और आपकी जो पहली यूनिट होगी, पहली यूनिट के अंदर आपका सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड आएगा, जिसे हम सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कहते हैं। दूसरी यूनिट, अ, दूसरा जो टॉपिक है सी के अंदर, वो लिंकिंग डिवाइसेज आएगा, जिसे हम कंजंक्शन कहते हैं। और तीसरा जो है वो इन्फ्रेंसेज आएगा, ठीक है, क्या आएगा? इन्फ्रेंसेज। इससे अगर हम बात करें कि कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो 3 से 4 क्वेश्चंस इन तीनों टॉपिक से आपसे पूछे जाएंगे। 3 से 4 क्वेश्चंस आपको इन तीनों टॉपिक से पूछे जाएंगे। देखो, अगर हम बात करें चौथे हमारे टॉपिक की, चौथे हमारा जो सेकंड यूनिट जो है, वो सेकंड यूनिट क्या है, हमारी लिटरेरी जो टर्म्स हैं हमारे, उनको हमसे पढ़वाती है।
लिटरेरी टर्म्स में अलिट्रेशन हमको पढ़ना है, अनुप्रास अलंकार, सिमिली है, मेटाफर है, राइम है, पर्सोनिफिकेशन है और एसोनेंस है। कॉन्सोनेंस मैंने आपको अलग से दिया है, समझाया है, अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप कर देंगे, ठीक है ना। इसको मैं बढ़िया से आपको लेकर के चलूंगा, एक एक चीज को, एक एक टॉपिक को, एक एक कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से क्लियर करते हुए चलना। देखो अभी इतना टाइम नहीं है कि हम लोग पूरा की पूरा टॉपिक पढ़ के चले, हम कॉन्सेप्ट वाइज एक एक क्वेश्चन को देखते हुए चलेंगे। देखिए ये जो हैं, ये जो सारे टॉपिक्स हैं, इसके आपके तीन क्वेश्चंस आपको देखने को एग्जाम में मिल जाएंगे। तो अब तक देखा जाए तो टोटल हमने सात क्वेश्चंस की बात कर ली है। मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब से आपको एक या दो क्वेश्चंस डेफिनेटली मिलने वाले हैं, जो can, could, may, might, shall, should, will, would, must, need, dare और टू, यूज टू जो होते हैं, उनसे हमको डेफिनेटली आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फ्रेजल वर्ब्स और ईडियम फ्रेजेस से भी आपको एक या दो क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। यानी कि अब तक हमने नौ क्वेश्चंस का मैटर तैयार कर लिया है। आगे देखिए लिटरेरी टर्म्स अगर हम बात करें वो कौन-कौन से हैं, जैसे सोनेट है, शॉर्ट स्टोरी है, एलिजी है, ड्रामा है, इनसे एक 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 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो टोटल मिला के चार क्वेश्चंस आपको इस यूनिट से देखने को मिल सकते हैं। दो या तीन क्वेश्चंस आपको फोनेटिक साउंड्स एंड सिंबल से मिल सकते हैं। तो लगभग चार, तीन, सात और दस, लगभग आपके सत्रह क्वेश्चंस का मैटर आपको यहाँ इस यूनिट तक कंप्लीट मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें तो आपकी दो यूनिट्स टीचिंग प्रिंसिपल्स की हैं या टीचिंग मेथड्स की है, पेडागॉजी की है। तो पेडागॉजी में अगर हम बात करें, पहला हम पढ़ेंगे principles of teaching ENGLISHLANGUAGE कि अंग्रेजी को पढ़ाने के क्या-क्या सिद्धांत है। पूरा की पूरा क्रैकर मैं आपको पढ़ाऊंगा, इंग्लिश में है, हिंदी में है, पूरा क्रैकर आपको समझाऊंगा, आप आराम से घर बैठ करके इसे तैयार कर सकते हैं। दोस्तों सेकंड जो टॉपिक होगा हमारा वो अंग्रेजी भाषा को पढ़ाने के लिए जो कम्युनिकेटिव अप्रोच अपनाई जाती है उसके बारे में होगा। जो तीसरा, अ, हमारा जो चैप्टर होगा पेडागॉजी का वो होगी रिमेडियल टीचिंग। हालांकि रिमेडियल टीचिंग और मेथड्स ऑफ इवैल्यूएशन आपकी छठी यूनिट में है, लेकिन मैंने इनको इस सिस्टम से जमाया हुआ है। आपको फिर पढ़ेंगे हम multilingualism and role of home language, ये नया टॉपिक है जो दो हज़ार इक्कीस की एग्जाम के लिए जोड़ा गया है, पहले नहीं था आपकी REET में। इसके बाद हम अगला अगर हम बात करें तो इवैल्यूएशन मेथड है, यानी कि मूल्यांकन विधि जो अपनाई जाती है, समेटिव असेसमेंट, आपकी, अ, फॉर्मेटिव असेसमेंट, आपका, अ, डायग्नोस्टिक असेसमेंट, ये सब जो मूल्यांकन है उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। लर्निंग डिसऑर्डर्स की हम बात करेंगे, डिसलेक्सिया, डिस्फीजिया, डिस्फेक्सिया जो भी है उन सारे हम लर्निंग डिसऑर्डर्स की बात करेंगे। ये जो सारे टॉपिक्स हैं आपके टोटल लगभग दस, बारह या तेरह क्वेश्चंस आपके इनमें से आने वाले हैं। तो आपका टीचिंग प्रिंसिपल्स या टीचिंग मेथड्स भी जो इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके, या कह सकते हैं शिक्षण विधियां आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी, यानी कि जिन्हें हम कह सकते हैं approaches of teaching ENGLISHLANGUAGE, उपागम आपके बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, पेडागॉजी आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो दोस्तों हम अगली वीडियो से आपको सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा, आप देख लीजिए सबसे पहला टॉपिक कौन सा है हमारा। जो सबसे पहला टॉपिक है सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड। इस सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड को हम लेने वाले हैं। इसकी पृष्ठ संख्या दो से पाँच है। लगभग आपके टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस इसके अंदर होंगे। हंड्रेड क्वेश्चंस में सारे नियम मैंने लिए हैं, सारे रूल्स मैं आपको समझाता हुआ चलूंगा। जब बैठें तो आप कॉपी पेन लेकर के बैठें। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये बूस्टर कहीं ना कहीं तीस क्वेश्चंस में से मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट कराने में बहुत योगदान देगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है सब्जेक्ट वर्ब कॉनकॉर्ड। तब तक के लिए have a nice time, good day, good bye, thank you very much.